दोस्तों, आज हम बनाएंगे चटपटे आलू फ्राई। छोटी मोटी भूख हो या बच्चों को कुछ स्नैक्स देना हो तो आप इन्हें मिनटों में बना सकते हैं। ये ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट होते हैं, खाने में फ्रेंच फ्राइज से कम नहीं लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने छः से सात मीडियम साइज के कच्चे आलू ली है। वजन में ये लगभग 400 ग्राम है। आलूओं को सबसे पहले हम छील लेंगे। नए आलू हैं तो चाकू के पिछले भाग से मैं इनको पील कर ले रही हूँ। छिलने के बाद आलू को लंबाई में लेंगे। पहले हम इसके दो भाग कर लेंगे, उसके बाद हम इसे इस तरह से पतला पतला काट लेंगे, जैसे सब्जी के लिए काटते हैं। काटने के बाद इनको पानी में डालते जाइएगा, जिससे कि ये काले न पड़ें। आलूओं को मैंने काट ली है। अब हम इनको दो तीन बार पानी से अच्छे से धुल लेंगे, जिससे कि इनका स्टार्च निकल जाए। धुलने के बाद इनको अभी पानी में अब मिक्सर जार लेंगे। इसमें हम लेंगे आधा चम्मच जीरा, तीन हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियां और एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक बंच हरा धनिया डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक। दो चम्मच मैंने दही ली है। दही की जगह नींबू का रस ले सकते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और इनको महीन पीस लेंगे। धनिए की चटनी आपके पास पहले से हो वो ले सकते हैं। मैंने इस तरह से हरी चटनी बना ली है। आधी चटनी हम एक बाउल में निकाल ले रहे हैं और आधी चटनी का इस्तेमाल हम आलू फ्राई इस तरह से हमारी चटनी भी तैयार हो गई। अब आलू लीजिए, आलूओं को पानी से छानकर एक बाउल में डाल दीजिए और अब इसमें ये चटनी डाल देंगे जो हमने जार में बचा कर रखी थी। इसमें आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक। मिर्च आप अपने हिसाब से डालिएगा, जितना चटपटा तीखा खाना आप पसंद करते हो। एक टेबल स्पून मैंने कसूरी मेथी डाली है क्रश करके, इससे आलूओं में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। इन सभी चीज़ों को मैंने आलूओं में अच्छे से मिक्स कर ली है। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच मैदा और एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। मैदा बाइंडिंग का काम करता है और कॉर्नफ्लोर से आलू फ्राई क्रिस्पी बनते हैं। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों, यहाँ पर आप कॉर्नफ्लोर की जगह चावल का आटा या अरारोट भी ले सकते हैं। चावल के आटे या अरारोट से भी ये उतना ही क्रिस्पी बनेगा जितना कि कॉर्नफ्लोर से। और देखिए, अभी चटनी नीचे दिख रही है, आलू भी मसालों से अच्छे से कोट नहीं हुए हैं।
तो इसमें एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर हम और डाल रहे हैं और इनको मिला ले रहे हैं। इस तरह से सभी चीज़ें आलूओं के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएंगी। और देखिए अब इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, एक एक आलू मसालों से लिपटे हुए हैं। लहसुन, अदरक, मिर्च वगैरह मैंने फ्रेश डाली है तो इनमें से बहुत रही है।
बहुत अच्छी सी।
अब चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। इनको फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर ली है। तेल मीडियम गरम रखना है और इसमें एक एक करके ये आलू डालना है और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करना है। हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और लो फ्लेम पर ये ऑयली हो जाएंगे, क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो इनको मीडियम आंच पर फ्राई करिएगा और डालने के बाद जब ये थोड़े सिक जाएं तब इनको पलटिएगा और इनको लड़ते पलटते हुए गोल्डन होने तक फ्राई करिएगा। इस तरह से आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी आपस में चिपके नहीं हैं, ना ही तेल में मसाले बिखरे हैं। मैदे से मसाले इनके ऊपर अच्छे से चिपक जाते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। नए आलू हैं तो इनको पकने में टाइम नहीं लगता है, छः से सात मिनट का समय लगा है। ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं तो अब हम इनको निकालेंगे। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। ये आलू फ्राई मिनटों में बहुत आसानी से खाने में एकदम कुरकुरे और चटपटे लगते हैं।
जाते हैं।
साथ में चटनी भी तैयार हो जाती है। आलू सभी के घरों में होता है, फटाफट से बनाइए, टीवी देखते हुए केचप के साथ खाइए या चाय के साथ। ये देसी आलू फ्रेंच फ्राइज आपको बहुत पसंद आएंगे। बाजार के फ्रेंच फ्राइज और पकौड़े तो भूल ही जाएंगे। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।